शिकारियों का एक झुंड शिकार के लिए जंगली याकों के एक झुंड का पीछा कर रहा था। उनका सरदार उनके गोबर को सूंघ रहा था। फिर वो गोबर को अपने पूरे शरीर पर लगा लेता है और बाकी शिकारियों को भी ऐसा करने के लिए कहता है। फिर वो सब ज़मीन पर लेटकर क्रॉल करते हुए आगे बढ़ते हैं। झुंड के नज़दीक पहुंचकर वो सब उठ जाते हैं और झुंड की तरफ़ भागने लगते हैं। याक भी उनकी आवाज़ सुनकर उनकी तरफ़ ही भागने लगते हैं। फिर वो बालों से याक और उनके बीच एक दीवार सी खड़ी कर देते हैं। इससे याकों का झुंड खाई की तरफ़ भागने लगता है और कई सारे याक खाई में गिर जाते हैं। लेकिन एक सिग्मा मेल वापिस शिकारियों की तरफ़ मुड़ जाता है। वो सरदार के बेटे कोडा की तरफ़ भागता है और उसे उठाकर पटक देता है। फिर वो वापिस मुड़ जाता है। कोडा डर के एक ही जगह जम सा जाता है। वो हिल ही नहीं पाता। उसके कपड़े याक के सींगों में फंस जाते हैं। फिर वो याक कोडा को खाई में उछाल देता है। कोडा एक पत्थर को पकड़कर लटका हुआ था, तभी सारे शिकारी वहाँ पहुँच जाते हैं। लेकिन तभी पत्थर टूट जाता है और कोडा एक पथरीले हिस्से पर गिर जाता है। कोडा का पिता अपने बेटे को बचाने के लिए कूदने की कोशिश करता है, लेकिन बाकी शिकारी उसे रोक लेते हैं और बोलते हैं कि तुम्हारा बेटा तो मर चुका है, लेकिन अगर तुम भी मर गए तो कबीले का क्या होगा? फिर वो सभी खाई में जाकर मरे हुए याकों का मांस इकट्ठा करते हैं। अगले दिन वो सब कोडा की समाधि बनाकर वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद कोडा को मरा हुआ देखकर एक गिद्ध उसका मांस खाने के लिए आता है, लेकिन जैसे ही गिद्ध चोंच मारता है तो कोडा को होश आ जाता है। वो गिद्ध को नीचे फेंक देता है और अपने बाप को आवाज़ लगाता है, लेकिन वो सब तो जा चुके थे। कोडा का पैर टूटा हुआ था, लेकिन वो नीचे उतरने की कोशिश करता है। वो क्रैक्स को पकड़कर लटकता है तो उसके पैर की ग्रिप नहीं बन पाती। अब उसकी मौत पक्की थी, लेकिन तभी बारिश होने लगती है और नीचे खाई में बहुत सारा पानी बहकर आ जाता है। कोडा उसमें कूद जाता है। अब कोडा को जब होश आता है तो वो अपने जूते को निकालता है। उसका पैर सूजकर हाथी के पैर जैसा हो रखा था। वो पत्थरों के बीच पैर को फंसाकर झटका देता है। इससे उसके पैर की हड्डी सही जगह आ जाती है। फिर वो जूता पहनकर लकड़ियों की मदद से पैर को बाँध लेता है। इससे वो चलने लायक हो जाता है। वो धीरे धीरे चलकर पहाड़ी पर पहुँचता है, लेकिन वहाँ उसे कोई नहीं मिलता। वहाँ वो एक समाधि देखता है और समझ जाता है कि ये उसी के लिए उसके कबीले वालों ने बनाई है। वो गुस्से में उस समाधि के पत्थरों को लात मारता है। वो हताश हो जाता है। वो सोचता है कि अब वो अकेले घर कैसे पहुँच पाएगा।
तभी उसे भेड़ियों की एक आवाज़ सुनाई देती है। वो बचने के लिए भागता है। तभी भेड़िए उसे घेर लेते हैं। तो कोडा एक पेड़ पर चढ़ने की कोशिश करता है। उन भेड़ियों में से एक फीमेल भेड़िया उसके पैर को पकड़ लेती है। कोडा छुड़ाने के लिए भेड़ियों को चाकू से मारता है तो भेड़िया इंजर्ड होकर नीचे गिर जाती है। भेड़ियों का झुंड सारी रात पेड़ के नीचे बैठे रहते हैं, लेकिन सुबह जब कोडा की नींद खुलती है तो इंजर्ड भेड़ियों को छोड़कर सारा झुंड जा चुका था। कोडा अपने चाकू और एक लकड़ी को जोड़कर एक भाला बनाता है और वो जैसे ही भेड़िए को मारने वाला था तो भेड़िए की दर्द भरी आवाज़ सुनकर उसका मन पसीज जाता है। वो उसे मार नहीं पाता। वो डर कर उसके पास जाता है तो भेड़िया गुर्राने लगती है। कोडा डर जाता है और पीछे हट जाता है, लेकिन वो फिर हिम्मत करके रस्सी से भेड़िए के मुंह को बांध देता है। अब भेड़िया उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती थी। वो भेड़िए को कंधे पर उठाकर एक लेक के पास ले जाता है और उसके घावों को साफ करता है। कोडा उसे अल्फा नाम देता है। तभी उसे एक लकड़बग्घों का झुंड दिखाई देता है। कोडा जल्दी से अल्फा को उठाकर एक गुफा में छुप जाता है और सो जाता है। अगले दिन सुबह उठकर कोडा कुछ जड़ी बूटी तोड़कर लाता है और अपने पैर पर बांध लेता है। फिर वो पानी पी रहा था, तभी उसे अल्फा की आवाज़ सुनाई देती है। कोडा अल्फा की तरफ देखता है तो उसने अपने मुंह की पट्टी को पैरों से खोल लिया था। अब कोडा की फट जाती है और उसे लगता है कि अब वो उसे खा ही जाएगी। कोडा उसे पानी देता है तो अल्फा गुर्राती है। कोडा की ओर फट जाती है, लेकिन हिम्मत करके वो पानी अल्फा की तरफ सरका देता है। अल्फा पानी पी लेती है और वो कोडा को कुछ नहीं कहती। फिर कोडा कुछ कीड़े इकट्ठे करता है और अल्फा के घाव वाली जगह पर डाल देता है ताकि घाव जल्दी ठीक हो सके। फिर कोडा बाहर जाता है और एक खरगोश को मार कर लाता है। कोडा आग जलाने की कोशिश करता है, पर अल्फा को भूख लगी थी तो वो खरगोश पर झपटती है, लेकिन कोडा उसे मारकर दूर फेंक देता है और डोमिनेंस दिखाते हुए कच्चे मांस का एक टुकड़ा खा जाता है। अब अल्फा समझ जाती है कि उसे उसका विभाग मिल गया है। वो दूर जाकर बैठ जाती है और इंतजार करने लगती है। कोडा आग जला लेता है और मांस को भूनने लगता है। फिर वो मांस खाकर हड्डियां अल्फा की तरफ फेंकता है। अल्फा भी हड्डियां खा लेती है। कुछ दिन बाद वो दोनों ठीक हो जाते हैं। अब कोडा को बर्फ गिरने से पहले घर पहुंचना था, वरना रास्ते बंद हो जाते। तो वो अल्फा को वहाँ से जाने के लिए बोलता है और इशारे करता है, लेकिन अल्फ़ा वहाँ से नहीं जाती। तो कोडा अपने कबीले की तरफ़ चल देता है, लेकिन अल्फ़ा भी उसके पीछे पीछे चल देती है। वो अल्फ़ा को भगाने की कोशिश करता है, लेकिन अल्फ़ा फिर भी उसके पीछे पीछे चलती रहती है। मानो अल्फ़ा उसकी पालतू हो गई हो। अब कोडा को भी उससे लगाव हो गया था। रास्ते में अल्फ़ा के साथ रहने से कोडा को शिकार करने में दिक्कतें कम आने लगी। वो दोनों मिलकर शिकार करते और भरपेट खाने का मज़ा लेते। रात को आग बुझने पर अल्फ़ा कोडा को गर्म करने के लिए उससे चिपक कर सो जाती। उनकी दोस्ती दिन ब दिन और ज़्यादा बढ़ने लगी। वो साथ में नहाते, साथ में शिकार करते। रास्ते में बर्फ़ भी पड़नी शुरू हो गई। एक रात को कोडा आग के बस बैठकर मांस खा रहा था, तभी अल्फ़ा एकदम से उठ खड़ी होती है। मानो कोई शिकारी जानवर वहाँ उनके आसपास आ गया हो। तभी भेड़ियों का एक झुंड वहाँ आ जाता है। भेड़ियों का सरदार आगे बढ़ता है तो अल्फ़ा उसकी तरफ़ बढ़ती है। लेकिन ये क्या? ये तो अल्फ़ा का वही पुराना झुंड था। अल्फ़ा अपने सरदार को चाटती है तो भेड़ियों का झुंड वहाँ से वापिस जाने लगता है। अल्फ़ा कोडा की तरफ़ देखती है, जैसे कि वो उससे पूछ रही हो कि क्या मैं जाऊँ। कोडा भी उसे उनके साथ जाने के लिए कहता है। अल्फ़ा अपने झुंड के साथ चली जाती है। अब कोडा अकेला रह गया था। उसे अल्फ़ा के बिना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। कुछ दिन बाद बर्फीली आंधी में उसे अल्फ़ा अपने झुंड के साथ दिखाई देती है। कोडा बिना कुछ सोचे समझे अल्फ़ा की तरफ़ दौड़ता है, लेकिन वो एक बर्फीली झील पर दौड़ रहा था। उसके वज़न से बर्फ़ की परत टूट जाती है और कोडा पानी में गिर जाता है और बर्फ़ के नीचे सरकने लगता है। अल्फ़ा उसे बचाने के लिए भागती है और अपने पैरों से बर्फ़ तोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन वो बर्फ़ की परत नहीं तोड़ पाती। तभी कोडा अपने चाकू से बर्फ़ को तोड़ देता है और बाहर निकलने की कोशिश करता है। अल्फ़ा भी उसके बाजू को पकड़कर बाहर खींचती है। कोडा का शरीर काँप रहा था। कोडा अपने कपड़े उतार देता है और आग जलाकर अल्फ़ा से चिपककर सो जाता है। अल्फ़ा भी अब अपने झुंड को छोड़ देती है और कोडा के साथ चल पड़ती है। कुछ समय बाद लकड़बग्घों का एक झुंड उनके पीछे पड़ जाता है। वो दोनों भागते भागते एक गुफा में घुस जाते हैं। अब उन्हें यह नहीं पता था कि ये गुफा किस चीज़ की है। वो वहाँ पर चैन की सांस ले ही रहे थे, तभी वहाँ पर एक शेर आ जाता है। अल्फ़ा भी लड़ाई के लिए गुर्राने लगती है। शेर कोडा पर अटैक करने के लिए झपटता है, लेकिन अल्फ़ा बीच में आ जाती है। अल्फ़ा शेर को टक्कर देने की कोशिश करती है, लेकिन शेर और भेड़िए का क्या मुकाबला। शेर अल्फ़ा पर हावी हो जाता है और उसे मारने ही वाला था, लेकिन तभी कोडा अपने तीर कमान से शेर पर निशाना साधकर उसे मार देता है। अल्फ़ा बच तो जाती है, लेकिन इंजर्ड हो जाती है। फिर वो दोनों कोडा के कबीले की तरफ़ बढ़ने लगते हैं।
बर्फीली आंधी और ज़्यादा बढ़ने लगती है और अल्फ़ा की हिम्मत दिन ब दिन घटने लगती है। कुछ दिन चलने के बाद वो एक निशानी तक पहुँच जाते हैं। कोडा चेक करता है तो समझ जाता है कि वो कबीले के नज़दीक पहुँच गया है। लेकिन कुछ दूर चलकर अल्फ़ा गिर जाती है तो कोडा उसे उठने के लिए बोलता है। वो बोलता है कि इतने दिन तुमने साथ दिया है, थोड़ा और हिम्मत कर लो, चलो उठो। लेकिन अल्फ़ा नहीं उठ पाती। लेकिन कोडा उसे वहाँ मरने के लिए नहीं छोड़ सकता था, क्योंकि वो उसे अपना अच्छा दोस्त, सच्चा दोस्त मानने लगा था। वो उसे गोदी में उठा लेता है। कुछ देर बाद उसे अपने कबीले के लोग दिखाई देते हैं। अब उन्हें देखकर कोडा भी गिर जाता है, लेकिन बेहोश होने से पहले वो अल्फ़ा की तरफ़ इशारा करता है कि उसे बचा लो। जब कोडा को होश आता है तो सबसे पहले वो अल्फ़ा को देखता है। अल्फ़ा भी वहीं लेटी थी, लेकिन वो अभी भी ज़्यादा ठीक नहीं लग रही थी। फिर कबीले की हीलर की मदद से अल्फ़ा अपने बच्चों को जन्म देती है। उसके कुछ समय बाद हम कोडा और अल्फ़ा को एक साथ बैठा देखते हैं और अल्फ़ा के बच्चे थोड़ी दूरी पर खेल रहे थे। कुछ सालों बाद शिकारियों का एक झुंड उन भेड़ियों के साथ शिकार करने आया हुआ दिखाई देता है और इसी के साथ मूवी खत्म हो जाती है। इस मूवी में यही दिखाया गया है कि कैसे लोग जंगली जानवरों के संपर्क में आए और उन्हें पालतू बनाया और कैसे जानवर अपनी जान की बाजी लगाकर अपने साथियों का साथ देते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.